एक बार की बात है नियहा प्लेट में लंदन के लिए जा रही थी प्लेट के लंदन आग लखने की मुझे से आग दी प्लेट के उपर चड़ गई उसने सोचा प्लेट से छलांग लगा के मैं अपनी चान तो बचा सकती हूँ उसने छलांग लगा दी लेकिन छलांग लगाने पर वो बची नहीं वो चुडेल बन चुकी थी और अब इस दुनिया से रुपसत हो गई एक मरतबा वो जंगल में गई जंगल में नहा से मिली नहा ने कहा तुम तो चुडेल हो तुम इस जंगल में क्या कर रही हो उसने कहा मैं अपनी जान बचाने के लिए प्लेन से छलांग लगाई लेकिन मैं चुडेल बन गई यहां से यह रास्ता कहा जाता है नहा ने कहा यह शहर की तरफ जाता है और वो चुडेल वहां से चले गई और उसने अपनी सौतन मा से कहा मुझे रास्ते में एक चुडेल मिली थी इसलिए मैं लेट हो गई माने कहा सारा काम पड़ा है अगर तु काम नहीं करूंगी तो मैं तुझे खाने को नहीं दूंगी नहा को घुसा आया और वो एक बार जंगल में जा रही थी जंगल में जाकर वो रुग गई नहा आई और अपना फुसा निकाल के उसे मार दिया वो चुडेल देखती रही रोकने की कोशिश की लेकिन वो नहीं ठहरी उसने अपनी मा को ही मार दिया और नहा का पिताजी घर आ रहा था उसने कहा मा कहा है नजर महीं आ रही है नहा ने कहा पता नहीं कहा चले गई तुमने उसे गाइब कर दिया है तुम्हें पुलिस अभी पकड़ने के लिए आ रही है मैंने फोन किया है उतने में पोलिस आई और नेहा के पिताजी को लेकर जेल के अंडर डाल दिया और नेहा ने पोलिस वालों को बहुत सारा पैसा दिया कि उसके पिताजी जेल से ना छुटे कम सकम दस साल की सजा दे इनिस्पेक्टर ने कहां ठीक है मैं उसे दस साल तक नहीं छोड़ोंगा तुम जाओ अपना काम करो तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंके तुम निर्दोश है मैं केस सम्हाल लोंगा अब तुम जा सकते हो इधर एक बार पॉलिस टेशन के अंदर चुडेल आई और कहने लगी तुम ने अच्छा नहीं किया तुम पॉलिस वाले अच्छे नहीं होते थोड़ा पैसा आगा बे कसूर को अंदर डाल दिया ये गलत बात है पैसो की चकर में तुम लोगों की जिंदगी बरबात मत करो तुम्हें रिश्वत की क्या जरूरत है तुम्हें गौर्मेंट तो फुल पेमेंट देती है फिर तुम लोग ऐसे काम क्यू करते हो पुलिस वाले ने कहा तुम तुम्हारा काम करो हमें सब समझ में आता है क्या करना है क्या नहीं करना है इधर नेहा चुडेल के पास आई चुडेल ने कहा तुने अपने मा को ही मार दिया मुझे सब पता है और वो बेचारे बेकसूर को भी जेल भेश दिया तुने अच्छा नहीं किया तुझे सजा जरूर मुलेंगी उतने में एक चुड़ोए आई और उस पर हमला कर दिया हमला करते ही नहा नीचे गिर गई और मर चुकी थी चलो दोस्तो हमारी चैनल को सब्क्राइब करें